नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएंगे sirke wali pyaj. Welcome to back my channel. इसके लिए देख लेते हैं हमें क्या क्या चाहिए। इसके लिए हमें चाहिए ये छोटी छोटी प्याज। ये मैंने बीस से बाईस प्याज ले ली हैं, एक पाव समझ सकते हैं आप, जो छोटी होती हैं बिल्कुल। इसके लिए चीनी ली है मैंने दो चम्मच, एक चम्मच नमक, ये एक छोटा अदरक का टुकड़ा मैंने काट लिया है, हरी मिर्च है, ये है चुकंदर, बीट रूट भी कह सकते हैं आप इसको, बारीक बारीक काट लिया छिलके। ये बाउल लिया है, ये कप है मेजरिंग के लिए, इससे हम नाप के पानी और सिरका लेंगे। ये बोतल है, आप हमेशा कांच के ही बोतल में इसको रखें क्योंकि सिरका धातु के साथ रिएक्ट करता है। चलो अभी मैं इनमें जो प्याज है इसमें कट लगा लेती हूँ। ऐसे ऐसे ही सारियों में मैं कट लगाऊंगी। मैंने दो आपको दिखा दिए हैं, अभी मैं सब में कट लगा के आपको दिखाती हूँ। तो अभी मैंने सब में कट लगा लिया है, देखो इस तरह सब मैंने कट करके तैयार कर लिया है। अभी ये है वाइट वाइट कुकिंग vinegar, ठीक है, आपको ये किसी भी किराना की दुकान पे मिल जाएगा, ग्रोसरी स्टोर पे। इसे हम ये एक जो बड़े वाला कप है ये एक भर के हम सिरका लेंगे, इसको हम इस बाउल में डाल लेंगे, ठीक है। अब हम ये सिरका हमने इसमें डाल लिया है, इसमें हम इस कप से हम एक पानी लेंगे। पानी आप आरओ का ले रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो डिस्टिल वाटर लें, नहीं तो अगर आप सिंपल टैप का पानी ले रहे हैं तो उसको गर्म कर लें। ये इसमें मैंने डाल दिया है। ये दो चम्मच चीनी है, इसमें दो चम्मच चीनी ले लूँगी, एक दो, इतना बहुत है। ये एक चम्मच नमक है, ये मैं एक चम्मच नमक भी इसमें ही डाल दूँगी और इसको अच्छे से घोल लूँगी। जब ये कंप्लीट घुल जाएगा तब हम इसमें प्याज डालेंगे। अब देखो फ्रेंड्स, ये घुल गया है पूरा, चीनी पूरी घुल घुल गई है। इसमें अब ये चुकंदर डाल देंगे। चुकंदर से ही इतना अच्छा रेड कलर आता है प्याज में, जो ये होटल में आपको खाने के लिए मिलती है वो ऐसे ही बनती है, बिल्कुल ये होटल जैसी ही बनेगी। जैसे बिल्कुल आपको होटल में आप खाना खाने जाते हैं तो आपको प्याज सर्व करते हैं रेड से कलर की। अब मैं ये प्याज भी इसमें डाल दूँगी, ठीक है। और इनको हम ये रखेंगे, इसमें अदरक डाल देंगे और हरी मिर्च भी डाल देंगे, ठीक है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। चाहे तो आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं ढक के दो से तीन दिन के लिए, तब खाना स्टार्ट कर सकते हैं आप।
कांच के बाउल में ही आप रखें इसको। अब मैं इसे इसमें जार में ट्रांसफ़र कर दूँगी। आप ऐसे ही कर कर के सारा अदरक, हरी चुकंदर, हरी मिर्च, प्याज सब इस जार में ट्रांसफ़र कर दें। फिर देखना आप इस थोड़ी देर बाद ही इसमें कितना अच्छा कलर आ जाएगा। देखो, मैंने ये इसमें ट्रांसफ़र करके भर दिया है। अब मैं इसका ढक्कन बंद कर दूँगी और ये तीन दिन में बिल्कुल खाने के लिए तैयार हो जाएगा। ठीक है ना, देखो कितना प्यारा लग रहा है। ये बिल्कुल एकदम होटल जैसी प्याज बन के तैयार होंगी। आप भी बनाएं अपने घर में, तीन दिन रखें इसको, तीन दिन के बाद आप इसे खा सकते हैं। ठीक है, ये बहुत सुंदर, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में और कलर तो इसका बेहतरीन आ गया है। देखो थोड़ी देर हुई है अभी इसको बनाए हुए और इसका कलर देखिए आप। और ये जब इनका आप खाएंगे तो इसका टेस्ट बिल्कुल होटल जैसा होगा। आप बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। नमस्ते, बाय बाय। मिलते हैं फिर एक अगली वीडियो में। Bye bye friends.